दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे मौर्योत्तर काल को, यानी कि मौर्य साम्राज्य के बाद का काल। ये एक ऐसा टाइम था जिसमें सब कुछ बिखर गया था, यानी कि कोई भी एक ताकतवर वंश निकलकर सामने नहीं आया मौर्यों के बाद में। ऐसे तो छोटे मोटे ब्राह्मण वंश आए थे, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था शुंग वंश, सातवाहन वंश, कण्व वंश और चेदी वंश, ये ब्राह्मण साम्राज्य थे। लेकिन अभी तक कोई ऐसा आदमी नहीं आया जो लंबे साम्राज्य की नींव रख सके, यानी कह सकते हैं कि कोई पावरफुल इंसान नहीं आया। जब कोई पावरफुल राजा है नहीं तो बाहर के लोगों को एक आमंत्रण मिलता है कि आओ, यहां पर कोई पावरफुल राजा है नहीं, लूटो इसको, अटैक करो इस पर। तो आज की इस वीडियो में हम लोग उन्हीं बाहर के आक्रमणकारियों को डिस्कस करेंगे जिन लोगों ने बाहर से यहां पर अटैक किया। मैं सिस्टमेटिकली सीरियल से बताऊंगा कि कौन-कौन आया था। पहले हिंद यूनानी आए थे जिनको इंडो ग्रीक कहा जाता है, फिर शक, फिर पल्लव और कुषाण। इन चारों ने एक के बाद एक करके भारत पर अटैक किया। हम लोग आज एक एक करके इनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं हिंद यूनानियों को, यानी इंडो ग्रीक। मैं आपको एक चीज बता दूं, इन्होंने भारत पर अटैक करना तभी शुरू कर दिया था जब बहुत पहले शुरू कर दिया था, जब अशोक के बाद में कोई भी मौर्यों में पावरफुल राजा बचा नहीं। ये लोग कहां से अटैक करते थे? नॉर्थ वेस्ट से, जहां पर आज का अफगानिस्तान और पाकिस्तान है, इस इलाके से, उत्तर पश्चिम से। इन्होंने अपने कब्जे में कौन-कौन सा एरिया ले लिया था? गांधार, तक्षशिला, सियालकोट और स्वात की घाटी है ना, खूबसूरत घाटी वो। अब दोस्तों, अभी तक तो भारत के जितने भी देसी राजा थे, ब्राह्मण वंश थे, उनके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन हमको मिली तो कहां से मिली? शिलालेखों से। लेकिन इनके बारे में, हिंद यूनानियों के बारे में हमें इंफॉर्मेशन कहां से मिलती है? सिक्कों से, कॉइन्स से। लगभग 30 हिंद यूनानी शासकों के बारे में सूचना मिलती है हमें सिक्कों से। अब वैसे तो ये बहुत लंबे टाइम तक भारत पर अपनी सत्ता कायम कर नहीं पाए, लेकिन इनके आने से बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें आ गई भारत के अंदर। आपको मालूम है ना, जब भी कोई बाहर से आता है तो अपने साथ में कुछ ना कुछ जरूर लेकर आता है। तो ये हिंद यूनानी लोग अपने साथ में क्या लेकर आते हैं, लिस्ट बनाते हुए चलो। सबसे पहले तो इन्होंने नगरीयकरण को बढ़ावा दिया। जो भी हिस्से इनके कंट्रोल में थे, गांधार, तक्षशिला, पेशावर, ये सारे हिस्सों में इन्होंने रोमन पैटर्न में नगरों का विकास किया। इन्होंने सबसे पहले सोने के सिक्के, चांदी के सिक्के, तांबे के सिक्के चलवाए इंडिया में। सोने के सिक्के को लेकर मैं श्योर हूं कि सबसे पहले इन्होंने सोने का सिक्का जारी किया था। और इनके सिक्के बहुत ही आर्टिस्टिक होते थे दोस्तों, सांचे में ढाल कर बनाए जाते थे। इनके चलाए हुए सिक्कों से अर्थव्यवस्था को बड़ा बढ़ावा मिला, मौद्रीकरण को बढ़ावा मिला। इन्हीं के आने की वजह से इंडिया और रोम में व्यापार शुरू हो गया, ट्रेड शुरू हो गया। सिल्क रूट था ना, इस एरिया से व्यापार होता था इंडिया और रोम के बीच में।
पॉलिटिकल प्रभाव बताऊं तो ये अपने टाइम पर सैन्य गवर्नरों को नियुक्त करते थे। ये एक नई चीज थी, सैन्य गवर्नर। भारतीयों ने उस वक्त इनसे लड़ाई के बारे में, सेना के बारे में कुछ नए गुण, कुछ नई तकनीकें सीखी उस वक्त। इसके अलावा लिटरेचर में बताता हूं, इन लोगों से हमें बहुत सारे नए शब्द सीखने को मिले, जैसे कलम, पुस्तक, सुरंग। ये सारे वर्ड्स ग्रीक लैंग्वेज से लिए गए हैं। अब इनसे हमने तो सीख लिया, लेकिन इन्होंने हमसे क्या सीखा? इन्होंने भी हमसे काफी सारे वर्ड्स सीखे, जैसे सेना, सेनापति, सेना और सेनापति, ये यहीं से लेकर गए ये वर्ड्स। ज्योतिष विद्या में ये बहुत आगे थे, एस्ट्रोनॉमी में, तो वो चीज हमने इनसे सीखी है। नक्षत्रों को देखकर भविष्य बताने की कला इन्हीं लोगों से सीखी है हमने, हिंद यूनानियों से। अब नाटक जो हुआ करते थे ना, प्ले वगैरह, ड्रामा, वो तो हमारे यहाँ पर बहुत पुराने, लेकिन उसके अंदर जो पर्दा डालने वाला सिस्टम है ना, वो हमने इन्हीं से सीखा था, हिंद यूनानियों से। इसको यवनिका कहा जाता है, नोट कर लेना, यवनिका। इनके आने की वजह से हमारी मूर्ति कला के अंदर काफी विकास हुआ। मूर्तियां पहले भी बनती थी, लेकिन इन्होंने काफी सारी चीजें सिखाई कि मूर्तियों के अंदर क्या-क्या होना चाहिए। दोस्तों, इनकी राजधानी थी शाकल, यानी आज का सियालकोट। अब वैसे तो अटैक तो डेमेट्रियस ने किया था, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट शासक इनमें कोई माना जाता है तो वो है मिनांडर, जिसकी लड़ाई हुई थी पुष्यमित्र शुंग के साथ में। तो मौर्यों का सेनापति था और जिसने मौर्यों के आखिरी राजा बृहदत्त को मार दिया था और खुद का शासन कायम किया था इंडिया के अंदर। उसने मिनांडर से लड़ाई की, जो कि हिंद यूनानी था, और जीत हासिल की, इसे हरा दिया, हिंद यूनानी को हरा दिया उसने। अब मिनांडर बहुत इंपॉर्टेंट है इन हिंद यूनानियों में, तो इसको थोड़ा पढ़ लेते हैं। दोस्तों, इसकी मुलाकात होती है एक बौद्ध दार्शनिक जिसका नाम था नागसेन। उससे इसकी मुलाकात होती है और सवाल जवाब होते हैं, बहुत सारे सवाल जवाब होते हैं, और मिनांडर ने यहाँ के बौद्ध धर्म को अपना लिया। इसके अलावा एक दूत था हेलियोडोरस, वो इंडिया में आया था, उसने भी यहाँ पर भागवत धर्म अपना लिया था। तो ऐसे जब हिंद यूनानियों ने यहाँ के संपर्क में आने के बाद में, यहाँ से इन्फ्लुएंस होने के बाद में जब यहाँ के धर्म को अपना लिया, तो अब ये विदेशी नहीं रह गए थे, इनका भारतीयकरण हो गया था। गांधार के अंदर कला में सबसे बड़ा योगदान इन्हीं हिंद यूनानियों का था। इस कला के अंदर ग्रीक और इंडियन आर्ट मिला हुआ है दोस्तों। ये सब हमने जाना यूनानियों के बारे में। यूनानियों के बाद भारत में आते हैं शक। दोस्तों, शक मध्य एशिया की एक जनजाति थी जो इंडिया में चारागाहों की तलाश करते करते घुस पहुंचने के बाद ये बहुत सारे कबीलों में बट गए, इंडिया के अलग-अलग हिस्सों में बट गए।
अब भारत
इनकी पांच शाखाएं थी, यानी पूरे इंडिया में पांच शाखाएं थी, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट शाखा थी पश्चिम के भाग की, इंडिया में जो पश्चिम भाग है ना, वहां की। इनमें सबसे इंपॉर्टेंट राजा था रुद्रदामन। इसने इंडिया में एक झील थी सुदर्शन झील, उस पर काम किया था दोस्तों। यह पूछा जा सकता है कि रुद्रदामन ने कौन सी झील पर काम किया था। इंडिया में एक झील थी सुदर्शन झील, उस पर। और अगर यह पूछा जाता है कि सुदर्शन झील को बनाया किसने था तो चंद्रगुप्त मौर्य ने बनवाया था दोस्तों। एक बात यह कि ये रुद्रदामन संस्कृत का बड़ा प्रेमी था दोस्तों। इतना बड़ा प्रेमी था कि इसने पहला संस्कृत का अभिलेख बनवाया दोस्तों, जो कि जूनागढ़ में है। अब आप कहोगे संस्कृत में लिख दिया तो कौन सी बड़ी बात है? दोस्तों, इससे पहले अशोक के काल में जो भी शिलालेख लिखे जाते थे ना, वो लिखे जाते थे ब्राह्मी लिपि में या फिर उस पर ग्रीक इन्फ्लुएंस होता था। ये पहला इंसान था जिसने जूनागढ़ में अभिलेखों को संस्कृत भाषा में बनवाया। और इस अभिलेख से हमें किसकी जानकारी मिलती है दोस्तों? मौर्यों की। ये चीज पूछी भी जा सकती है कि जूनागढ़ अभिलेख से हमें किसकी जानकारी मिलती है? तो मौर्यों की। अब शकों का राज भी इतना ज्यादा टाइम तक चला नहीं, क्योंकि एक उज्जैन का स्थानीय राजा था, उसने इनको पराजित कर दिया था। और इनको पराजित करने के उपलक्ष्य में उसने क्या किया, एक एक उपाधि धारण की, विक्रमादित्य की उपाधि, जो खुद को ग्लोरीफाई करने के लिए धारण की जाती है। और उसके अलावा एक कैलेंडर जारी किया, विक्रम संवत। दोस्तों, ये विक्रम संवत कैलेंडर के बारे में आपने सुना होगा कहीं ना कहीं, ये उज्जैन के एक स्थानीय राजा ने जारी किया था और उसी राजा ने शकों को भी हराया था। अब शकों के बाद मैं बात करता हूं पल्लवों की। दोस्तों, पल्लव और शक इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो एग्जाम्स में पूछी जा सकती है, मैं वो सब आपको बता रहा हूं। शकों के बाद आते हैं पल्लव। इनमें आप दो चीजें याद रख लो। ये जब भारत में आए थे तो इन्होंने तक्षशिला में अपनी राजधानी बनाई, और दूसरा इनमें सबसे इंपॉर्टेंट राजा था गोदोफर्नस। पल्लवों में हमें तीन चीजें याद रखनी है। पहला तो ये आए कहां से थे? उत्तर पश्चिम से। दूसरा, इनकी राजधानी कहां थी? तक्षशिला में। और तीसरा, इनका सबसे इंपॉर्टेंट राजा कौन सा था? गोदोफर्नस। अब दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट हमें डिस्कस करना है कुषाणों के बारे में, क्योंकि यही सबसे ज्यादा लंबे टाइम तक टिके थे कुषाण। इन चारों में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा लंबे टाइम तक टिकने वाले कौन थे? कुषाण। इनके बारे में मैं आपको कुछ बताता हूं, कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन देता हूं। मंगोलिया में यू ची नाम के कबीलाई समूह के अंदर पांच शाखाएं थी दोस्तों। उन्हीं में से एक शाखा थी कुषाण। यानी ये थे तो विदेशी, लेकिन आए थे चाइना साइड से, मंगोलिया साइड से। अब कुषाणों में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर हम किसी को पढ़ते हैं तो वो है कनिष्क। नाम सुना होगा कनिष्क। कुषाणों में सबसे बड़ा राज कनिष्क ने ही फैलाया था दोस्तों। इसका कारण था इसकी सकारात्मक नीतियां और उदार दृष्टिकोण। इसने उस वक्त कश्मीर पर आक्रमण किया और वहां पर एक नगर की स्थापना की जिसका नाम दिया गया कनिष्कपुर। इसी ने उस वक्त शक संवत नाम का एक कैलेंडर चलवाया था दोस्तों, कनिष्क नहीं। और उसी कैलेंडर को आज भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर कहते हैं, शक संवत को। अब इन दोनों में कंफ्यूज मत होना, पहले वाला कैलेंडर यानी कि विक्रम संवत तो उज्जैन के एक स्थानीय राजा ने लागू किया था और शक संवत को कनिष्क नाम के एक राजा ने लागू किया था। अब दोनों कैलेंडर्स के बीच में फर्क क्या है? सबसे पहले तो ये जो विक्रम संवत है जिसे उज्जैन के राजा ने लागू किया था, वो अट्ठावन साल आगे है, यानी आज की डेट से अट्ठावन साल आगे है, जबकि जबकि शक संवत आज की डेट से अठहत्तर साल पीछे है दोस्तों। अब इसकी दो राजधानियाँ थी दोस्तों, पहली पेशावर और दूसरी मथुरा। पेशावर और मथुरा, जिससे इसको कंट्रोल आसानी से मिल जाए पूरे देश पे। मैं आपको एक महत्वपूर्ण उपलब्धि बताता हूँ इस कनिष्क की। दोस्तों, इसने सिल्क रूट जो था ना, उस पर कंट्रोल कायम कर लिया था। ये टैक्स लेता था उस रास्ते के बीच में। जो भी चाइना से लोग यूरोप में व्यापार करने जाते थे, बीच में ये टैक्स ले लेता था। एक कारण ये था कि इसके पास में पैसा हो गया था। कनिष्क के लिए कहा जाता है कि ये लिटरेचर का, यानी साहित्य का बड़ा प्रेमी था। इसके दरबार के अंदर अश्वघोष, वसुमित्र, नागार्जुन, चरक, पार्श्व ऐसे ऐसे विद्वान थे दोस्तों। नागार्जुन को इंडिया का आइंस्टीन बोला जाता है। चरक संहिता के बारे में आपने सुना होगा। इसके अलावा ये पूरी तरह से भारतीय हो गया था। इसने भारतीय कल्चर को अच्छी तरह से अपना लिया था। इसने लंबा कोट पहनना, चूड़ीदार पजामा पहनना, ये सब परंपराएँ प्रचलित की। और इसके टाइम पर सबसे ज़्यादा तांबे के सिक्के जारी किए गए थे दोस्तों। तांबे के सिक्के किसके टाइम पर जारी किए गए थे? कुषाणों के टाइम पर, खासकर कनिष्क के टाइम पर। भवनों में जो लाल चूना टाइल्स वगैरह का इस्तेमाल होता है ना, वो इसी के टाइम पर शुरू किया गया था। अब इन चारों के बारे में पढ़ने से हमें काफ़ी कुछ मौर्योत्तर काल के बारे में पता चलता है। मैंने आपको चारों के बारे में बताया है, हिंदी, यूनानी, शक, पल्लव और कुषाण। एक आखिरी चीज मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जो आपको नोट कर लेनी चाहिए। देखो, भारत का जो आर्थिक विकास हुआ था ना, वो सबसे ज्यादा मौर्योत्तर काल में हुआ था। इसका कारण क्या था कि सारे के सारे जो भी बाहर के आक्रमणकारी या देसी राजा जो थे, ब्राह्मण, ये सब बाहर से व्यापार कर रहे थे, रोम से, चाइना से, दक्षिणी भाग से, न जाने कहां कहां से। इसलिए भारत का सबसे ज्यादा आर्थिक विकास इसी मौर्योत्तर काल में हुआ। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए कुछ हेल्पफुल साबित होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।